नमस्ते दोस्तों, मैं राज आर्य एक बार फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अप्रेंटिस की तरह ही ITI के trainees के लिए भी डिजिट ने एक बहुत बड़ी अपडेट जारी की है। दोस्तों, अप्रेंटिस के कैंडिडेट को तो यह पता ही होगा कि उनका जो अप्रेंटिस का एग्ज़ाम है वो अब बंद कर दिए गए हैं और अब केवल प्रैक्टिकल के मार्क्स ही पोर्टल पर चढ़ाने रहते हैं। लेकिन दोस्तों, अब ITI के trainees के लिए भी एक इसी तरह की अपडेट डीजीटी द्वारा जारी की है और यह अपडेट एक minutes of meeting के अंदर दी गई है और यह मीटिंग दिनांक 10/3/2022 को हुई थी और इस मीटिंग में यह फैसला लिया गया था कि अब ITI के trainees के लिए भी केवल 2 ही एग्ज़ाम होने वाले हैं और ये 2 एग्ज़ाम ट्रेड थ्योरी और ट्रेड प्रैक्टिकल ही रहने वाले हैं। यानी इसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सभी को ट्रेड थ्योरी के सब्जेक्ट में ही मर्ज कर दिया है। तो दोस्तों, पूरी डिटेल के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। तो दोस्तों, ये एक मीटिंग थी जो सेक्रेटरी MSDE के द्वारा ली गई थी और जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये उस मीटिंग के अंदर लिए गए डिसीजंस की कॉपी है। दोस्तों, यह एक PDF file है और कुल 6 पेज की PDF file यहाँ पर दी गई है। दोस्तों, आप इस minutes of meeting को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अभी मैं इस minutes of meeting का सारांश यानी इसके अंदर जो जो मुख्य बातें बताई गई हैं वो आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, यह उस minutes of meeting का सारांश है, यानी उस मीटिंग के अंदर जो जो फैसले लिए गए थे ये उसके मुख्य बिंदु हैं। तो इसमें जो पहला बिंदु है वो है अब से सभी इंजीनियरिंग ट्रेडों के लिए कोई इंजीनियरिंग ड्राइंग का विषय नहीं है। दोस्तों, अब जितने भी इंजीनियरिंग ट्रेड्स हैं उनके लिए इंजीनियरिंग ड्राइंग का जो विषय है वो समाप्त कर दिया गया है। डब्ल्यू एंड सी एस विषय को सैद्धांतिक विषय के साथ विलय करने का प्रस्ताव है, यानी डब्ल्यू सी एस यानी वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का जो विषय है उसको ट्रेड थ्योरी विषय के साथ विलय करने का प्रस्ताव इस मीटिंग में दिया गया है। यानी डब्ल्यू सी एस का विषय भी ख़त्म ही कर दिया जाएगा और इसे ट्रेड थ्योरी सब्जेक्ट के साथ ऐड कर दिया जाएगा। उसके बाद तीसरा जो पॉइंट है वो है रोजगार कौशल विषय घंटे को कम करने का प्रस्ताव है। दोस्तों, अभी जो ट्रेनिंग के घंटे डीजीटी द्वारा निर्धारित किए गए थे, अब उन घंटों को भी कम करने का जो प्रस्ताव है वो निर्धारित किया गया है। दोस्तों, जो चौथा पॉइंट है वो है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल विषय का मूल्यांकन वीवो वॉइस माध्यम से संस्थान स्तर पर ही किया जाएगा। यानी ईएस विषय के जो भी एग्जाम होंगे वो ITI लेवल पर ही किए जाएंगे। और दोस्तों, उसके पश्चात जो पांचवा पॉइंट है वो है अब से सभी इंजीनियरिंग और गैर इंजीनियरिंग ट्रेडों के लिए केवल 2 परीक्षाएं, ट्रेड प्रैक्टिकल और सीबीटी पद्धति द्वारा ट्रेड थ्योरी। यानी अभी सभी ट्रेड्स के लिए केवल 2 ही पेपर होंगे और वो होंगे ट्रेड प्रैक्टिकल और ट्रेड थ्योरी, जो कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के द्वारा होगा। दोस्तों, छठा पॉइंट है कुल 1 वर्ष की प्रशिक्षण अवधि को 1600 घंटे से घटाकर 1200 घंटे का प्रस्ताव किया गया है। दोस्तों, यदि ऐसा होता है तो आपका ITI का जो समय है हो सकता है वो कम हो जाए, क्योंकि बहुत से जगह पर जो ITI का समय है वो है 9 से 5 बजे तक का। तो ये 400 घंटे कम करने के पश्चात हो सकता है उस टाइम टेबल में भी कुछ बदलाव हो जाए। अर्थात संस्थान में वास्तविक प्रशिक्षण 1200 घंटे, ओजेटी और समूह परियोजनाओं के लिए 150 घंटे। दोस्तों, ओजेटी यानी ऑन जॉब ट्रेनिंग, तो अभी आगे के लिए जो ऑन जॉब ट्रेनिंग है उसको भी मैंडेटरी कर दिया है। यानी ITI के चलते चलते कैंडिडेट को कुछ समय इंडस्ट्री में भी अपनी ट्रेनिंग पूरी करनी रहेगी। और दोस्तों, तीसरे नंबर पर यहाँ पर दिया गया है एनआईओएस या राज्य बोर्ड के माध्यम से माध्यमिक ओब्लिक वरिष्ठ माध्यमिक अध्ययन के लिए 240 घंटे। तो दोस्तों, इसके साथ साथ एक चीज़ और डीजीटी के द्वारा ऐड की जाएगी कि सभी स्टेट के द्वारा एक बोर्ड गठित किया जाएगा जो ITI वाले ट्रेनेज के लिए प्लस टू करवाने का भी कार्य करेगा, यानी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसको पूर्ण करवाने का कार्य भी उस बोर्ड के माध्यम से किया जाएगा। तो दोस्तों, ये वो मुख्य बिंदु हैं जो इस minutes of meeting में प्रस्तावित किए गए हैं। दोस्तों, यदि ऐसा होता है तो ITI के ट्रेनिंग के ऊपर से भी ज़्यादा विषयों का जो बोझ है वो एक तरीके से हट जाएगा और अब ITI के ट्रेनिंग के पास केवल दो ही सब्जेक्ट रहने वाले हैं। पहला रहेगा ट्रेड थ्योरी का और दूसरा रहेगा ट्रेड प्रैक्टिकल का। दोस्तों, यदि डिटेल्ड में यदि हम इस minutes of meeting को पढ़ेंगे तो हमारे सामने बहुत सारी चीज़ें और भी निकल कर सामने आने वाली हैं। जैसे कि ये जो चेंज हुआ है ये अभी के सेशन से ही लागू हो जाएगा, यानी अभी जो ट्रेनीज ITI में पढ़ रहे हैं उनके ऊपर भी ये चीज़ें लागू हो जाएंगी। यानी आगे जो भी एग्ज़ाम होगा उसके अंदर केवल ट्रेड थ्योरी और केवल ट्रेड प्रैक्टिकल का ही एग्ज़ाम होने वाला है। दोस्तों, इस नोटिस को आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अप्रेंटिस और दूसरी अन्य अपडेट के लिए बने रहिए इस चैनल पर। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय आर्यवर्त।